हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के हमारे नए क्लास में। और आज Class 12 के स्टूडेंट्स के लिए हम प्रीवियस ईयर पेपर लेकर आ चुके हैं। पूरा सेट आज की क्लास में आपको सॉल्व कराएँगे। अब ये पेपर हमने कहाँ से लिया है ये भी आपको बता देते हैं। आप गूगल पर जाके चेक करेंगे, upmsp जो हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर अगर आप वहाँ पर Chemistry का पेपर डाउनलोड करना चाहते हैं तो वहाँ पर आप जाकर ये पेपर डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए साफ साफ लिखा हुआ है, प्रतिदर्श प्रश्न पत्र 2021 का है ये, और रासायनिक विज्ञान यानी कि Chemistry का ये प्रश्न पत्र है। अब यहाँ पर देखिए कुछ यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस लिखे हुए हैं। फिर उसके बाद अगर हम यहाँ पर पेपर की बात करें तो अगर आपको ये डाउनलोड वहाँ से आप जाकर कर सकते हैं वेबसाइट पर जाकर। और यहाँ पर हम आपको आज की क्लास में पूरा पेपर सॉल्व कर कर दिखाएँगे। अब यहाँ पर देख लीजिए, सबसे पहले यहाँ पर पहले में बहुविकल्पीय प्रश्न दे रखे हैं, छः बहुविकल्पीय हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर दो है जो जिस जो कि दो दो नंबर के आते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन में चार दे रखे हैं। क्वेश्चन नंबर चार में आपके चार क्वेश्चन पूछे गए हैं। पाँच में कुछ न्यूमेरिकल हैं, थ्योरी वाले क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर छः है और फिर उसके बाद क्वेश्चन नंबर सात है। यानी कि कुल मिलाकर आपको बताएँ तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आपके एग्जाम में भी सात ही आएँगे। अब जैसे कि हम आपको कुछ पिछले क्लासों में हम आपको कई सारी रिएक्शंस करा चुके हैं, इन्हीं रिएक्शंस की हम बात करते थे। क्या जैसे कि यहाँ पर देखिए, यहाँ पर विभेद दे रखा है तो आपका वहाँ पर हो सकता है विभेद आ जाए या नहीं भी आएगा, तो इस तरीके से ही आएगा। देखिए यहाँ पर नीचे ये देखिए अथवा में दे रखा है, लॉन्ग में क्वेश्चन दे रखा है, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में। तो ये देखिए नीचे ये देखिए अथवा करके लिखा हुआ है, कैसे प्राप्त करेंगे, इस तरीके से रिएक्शन दे रखी है। और यहाँ पर विभेद दे रखे हैं और कई पेपरों में कई सेटों में आप देख देखेंगे तो वहाँ पर आपको इस विभेद की जगह पर आया होगा वहाँ पर क्या होता है जबकि, यानी कि ऊपर क्वेश्चन आता है क्या होता है जबकि और नीचे अथवा करके ये क्वेश्चन आता है। इसीलिए हम आपको कई क्लासों, इससे पिछले क्लासों में हम आपको कई सारी रिएक्शंस करा चुके हैं, वही रिएक्शन इन क्वेश्चनों में आती हैं। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब आपको बताते हैं कि ये पेपर पूरा आपको सॉल्व कर कर दिखाता रहे। ये देखिए हम कॉपी की स्प्रिंग कॉपी पर आपको दिखा रहे हैं। इसी तरीके से आपको यूपी बोर्ड में कॉपी लिखने भी है, यानी कि आज की क्लास में आपको ये पूरा पेपर तो सॉल्व हो ही रहा है, साथ ही साथ आपको कॉपी लिखने का तरीका भी पता चलेगा कि आप किस तरीके से अच्छे से अपना इम्प्रेशन दिखा सकते हैं एग्जामिनर के सामने और अच्छे से आप कॉपी लिख सकते हैं, यानी कि कॉपी फॉर्मेट भी यहाँ पर अच्छे से आप दिखाया गया है। सबसे पहले देखिए यहाँ पर इस तरीके से ही आपको लिखना है, प्रश्नोत्तर संख्या पहले का का, जो भी आपको संख्या दे रखी है क्वेश्चन पेपर में, उसी तरीके से आपको प्रश्नोत्तर संख्या पूरा ऐसे करके डालना है। जैसे कि अगर पहले क्वेश्चन की बात करें तो इसका आंसर ये है, देखिए दूसरा क्वेश्चन ये है, इसका इस तरीके से आपको सभी क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। उसके अगर आगे बताएं आपको, ये देखिए अगले क्वेश्चन देखिए बिल्कुल सफाई से आपको सेम ऐसे ही कॉपी फॉर्मेट आपका ऐसे ही रहेगा, लिखने का आपकी राइटिंग ऐसे ही रहेगी। और अगर आपको राइटिंग आपकी बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है या आप राइटिंग समझ में नहीं आती तो आपको राइटिंग पर भी काम करना होगा, क्योंकि राइटिंग भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
आपके यूपी बोर्ड में आपके एग्ज़ाम नंबर अच्छे लाने के लिए। इसलिए अगर आपकी राइटिंग नहीं अच्छी है तो आप राइटिंग भी सुधारने की अपनी कोशिश करिए। फिर ये देखिए दूसरे का का की बात करें तो ये देखिए इस तरीके से प्रश्नोत्तर संख्या हमने यहाँ पर टू डाल दिया है और ये न्यूमेरिकल था तो न्यूमेरिकल में सबसे पहले आपको बता देते हैं किस तरीके से आप न्यूमेरिकल लगाते हैं। जैसा जैसा क्वेश्चन में दिया गया था उसके अकॉर्डिंग जो भी दिया गया था, सबसे पहले देखिए बच्चे ने यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर क्वेश्चन में जो जो दे रखी थी वैल्यू उसको नोट कर दिया है। फिर उसके बाद देखिए जो पूछा गया था उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर फॉर्मूला लगाकर इसको सॉल्व किया गया है। अगर इस क्वेश्चन की बात करें तो घनत्व निकालना था, घनत्व को इंग्लिश में बोलते हैं डेंसिटी, यानी कि डी निकालना था और फॉर्मूला होता है डी बराबर Z M upon A cube N A. N A होता है आवोगाद्रो संख्या और इस तरीके से यहाँ पर साइड में दिखा दिया है। इसका मान होता है six point zero two three into ten की पावर ट्वेंटी थ्री। फिर जो वैल्यू थी उनको सॉल्व करके आपको नीचे इस तरीके से आंसर लिख देना है और साथ ही साथ आपको ये मात्रक लिखना नहीं भूलना है। मात्रक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर आपने नहीं लिखा है तो आपका एक मार्क्स यहाँ पर एग्जामिनर कट कर सकता है। उसके बाद देखिए इसमें सेकंड पार्ट था तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। स्क्रीनशॉट लेते जाइए अच्छे से। अगर आपको जो भी पेपर हम आपको सॉल्व करा रहे हैं इसमें कुछ भी अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप हमको बता सकते हैं, वो क्वेश्चन आपको अलग से हम सॉल्व करके बिल्कुल अच्छे से बता देंगे। उसके बाद देखिए पूरा क्वेश्चन यहाँ पर न्यूमेरिकल हो गया। उसके बाद अगला क्वेश्चन था हमारा मोल प्रभाज क्या होता है, ये पूछा गया है। तो देखिए डेफिनेशन लिख दी है, उसके बाद इस तरीके से ब्लैक पेन का यूज़ करके यहाँ पर फॉर्मूला दिखा दिया है। उसके बाद देखिए इसी के आगे क्वेश्चन पूछा गया था, यहाँ पर मोल प्रभाज और वाष्प दाब में अवनमन में जो संबंध होता है रिलेशन वो बताना है। तो यहाँ पर देखिए P बराबर K H upon X, K H X रख दिया है। H यहाँ पर हेनरीज नियतांक है और यहाँ के एच को क्या है, यहाँ पर हेनरी नियतांक है, तो साफ साफ लिख दिया है। जो जो P क्या है यहाँ पर वाष्प दाब में अवनमन है, X क्या है विलय का मोल प्रभाज है। तो इस तरीके से जो, जो भी आप संबंध दिखाएं तो उसमें है क्या क्या वो भी आप जहाँ कर कर लिख दें, ये ज़्यादा अच्छा रहता है। फिर उसके बाद देखिए दूसरे का का यहाँ पर दे, दूसरे का गा यहाँ पर प्रश्नोत्तर है, यहाँ पर भी आपको न्यूमेरिकल ही दे रखा है पूरा, आप चाहें स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका अच्छे से। अगर कोई भी क्वेश्चन बार बार आपसे कह रहे हैं नहीं समझ में आ रहा है तो आप हमको कमेंट करके बता सकते हैं, आपको वो क्वेश्चन समझा दिया जाएगा अच्छे से। फिर उसके बाद देखिए ये पूरा आपका न्यूमेरिकल हो गया है। और फिर उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन, अगला है दूसरे का घा, इसमें हार्डी सुलजे का नियम है। तो नियम सबसे लिखने का अच्छा तरीका होता है, जो भी नियम दे रखा है उसको देखिए ब्लैक पेन से यहाँ पर दिखाया गया है, जिससे जो एग्जामिनर है उसकी नज़रें सबसे पहले जाएं वहाँ पर, यानी कि आपका ये बहुत ज़्यादा अच्छा तरीका है। ब्लैक ब्लू पेन का ही यूज़ करें, हाइलाइटर का हम तो ज़्यादा यूज़ नहीं कहना चाहेंगे, लेकिन आप ब्लैक ब्लू पेन का यूज़ करके कॉपी को अच्छा लिख सकते हैं। ऐसा नहीं है हाइलाइटर का यूज़ करने से ही कॉपी अच्छी लिखती है।
तो यहाँ पर देखिए हार्डी सुलजे का नियम लिख दिया है, उदाहरण में देखिए कितना अच्छे से दिखाया गया है। फिर उसके बाद देखिए तीसरे के का यहाँ पर आ, सरल घनीय एक कोष्ठिका में संकुलन क्षमताएँ पूछी गई थी, क्या होती है पूरी निकाल के यहाँ पर देखिए दिखाई गई है, थ्योरी लिख दी है। फिर उसके बाद ये देखिए कितना ज़्यादा सफाई से यहाँ पर देखिए डायग्राम को बनाया है। आप भी जितना जैसा जैसा यहाँ पर कॉपी फॉर्मेट है आप भी वही अप्लाई करें, आपके बहुत ज़्यादा अच्छे मार्क्स आएंगे। और यहाँ पर देखिए इस तरीके से ही आपको लिखना है। देखिए संकुलन क्षमता कितनी ज़्यादा अच्छी तरीके से दिखाया गया है। सबसे पहले लिख दिया गया आयतन क्या है और घेरा गया आयतन क्या है, वो सब लिख दिया गया है। संकुलन क्षमता का ये देखिए फॉर्मूला होता है, अगर आपको नहीं पता है तो आप नोट कर सकते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पर बावन पॉइंट थ्री आंसर यहाँ पर परसेंट आ गई है संकुलन क्षमता। और फिर उसके बाद देखिए अतः करके लास्ट में लिख दिया है इतनी हमारी संकुलन क्षमता आई है। और ये देखिए ब्लैक बॉक्स यानी कि मार्कल का सॉरी यहाँ पर मार्कल नहीं, स्केच का आपको यूज़ करना है। मार्कल अगर आप यूज़ करेंगे तो वो पीछे छप जाएगा, तो आप ब्लैक स्केच का भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। फिर तीसरे के खाम में पूछा गया था विशेषताएं बताइए और अक्रिय गैसों के उपयोग बताइए। तो दो विशेषताएं देखिए यहाँ पर लिख दी गई है कि आयनन विभव बहुत अधिक होता है और संयोजकता शून्य होती है। और फिर उसके बाद उपयोग कुछ लिख दिए, आप चाहें तो कुछ उपयोग इसमें लिख सकते हैं। फिर तीसरे के गांव में कुछ आईयूपीएसी नेम लिखने के लिए कहे गए थे, ये तो हमने आपको अलग पूरी उपसहसंयोजन यौगिक की अलग से वीडियो बनाई गई है, उसमें अच्छे से समझाया है हमने कि आप किस तरीके से उपसहसंयोजन यौगिक के नेम लिखेंगे, यानी कि आईयूपीएसी नेम किस तरीके से लिखेंगे। बहुत ज़्यादा डिटेल में हमने वहाँ पर बताया है, अगर आपने नहीं देखी है वो वीडियो तो वहाँ पर आप जाकर देख लीजिए। हंड्रेड परसेंट ये गारंटी हम लेते हैं कि आपको वहाँ पर बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा, एक भी नेम आपका गलत नहीं होने वाला है अगर आप वो वीडियो देख लेंगे। अगर आपको नहीं देखनी, अगर आते हैं तो कोई बात ही नहीं, अगर जिसको नहीं आता है तो ये आपके एग्जाम में आते ही आते हैं, तो आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। फिर उसके बाद देखिए यहाँ पर तीसरे के घा में डीएनए और आरएनए में अंतर था, तो देखिए कितनी ज़्यादा अच्छी तरीके से यहाँ पर दिखाया गया है डीएनए और आरएनए में अंतर। देखिए जो नेम थे उसको ब्लैक पेन से दिखाया है, कितनी ज़्यादा अच्छी तरीके से यहाँ पर कॉपी को लिखा गया है। उसके बाद देखिए यहाँ पर देखिए एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन और थायमिन, इसमें डीएनए में क्षारक होते हैं, इसमें केवल थायमिन की जगह पे यूरेसिल आ जाता है और बाकी के क्षारक वही रहते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन न्यूमेरिकल दे रखा है, आप दे, देख लीजिए अच्छे से न्यूमेरिकल साफ साफ जो दिया था उसको लिख दिया गया है, जो पूछा गया है यहाँ पर वो सब लिख लिया है। फिर जाके यहाँ पर आपको सॉल्व करना है क्वेश्चन को। उसके बाद देखिए यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेते जाइए। फिर उसके बाद देखिए ये भी पूरा न्यूमेरिकल ही चल रहा है। सेकंड पार्ट में आपको विशिष्ट चालकता निकालनी है, थर्ड में मोलर चालकता निकालनी है। फिर उसके बाद यहाँ पर देखिए हमने आपको बता ही चुके हैं कि मात्रक लिखना बिल्कुल ना छोड़ें, जैसे कि देखिए हर क्वेश्चन में मात्रक यहाँ पर लिखा ही हुआ है।
उसके बाद देखिए ये चौथे के खा का जो सेकंड पार्ट है वो सॉल्व किया गया है। पेप्टीकरण क्या होता है, तो देखिए कितनी ज़्यादा अच्छी तरीके से पेप्टीकरण की सबसे पहले डेफिनेशन लिख दी है, क्या होता है। उसके बाद उदाहरण भी एक लिख दिया है, उदाहरण आप भी ब्लैक पेन का ही यूज़ करें। और उसके बाद सेकंड क्वेश्चन में पूछा गया है अपोहन, तो देखिए अपोहन का यहाँ पर कितनी ज़्यादा सफाई से चित्र बना दिया गया है और साथ ही साथ उसके बाद अपोहन की यहाँ पर क्रियाविधि थोड़ी सी लिख दी गई है, क्या होता है। चौथे की गा की बात करें तो यहाँ पर अमीनो अमीनो को पहचानना था, किस तरीके से आप पहचानेंगे, समीकरण भी देनी थी। तो देखिए हिंसबर्ग परीक्षण द्वारा इसको किया जाता है, प्राथमिक अमीन लिख दिया है, साथ में देखिए रिएक्शन लिखी हुई है, रिएक्शन आप भी ब्लैक पेन का यूज़ करके लिखें। और यहाँ पर देखिए द्वितीयक अमीन है, तृतीयक अमीन है, इस तरीके से भी आपको भी लिखना है। बार बार आपसे कह रहे हैं अगर आपको कोई रिएक्शन, कोई भी यहाँ पर टॉपिक नहीं समझ में आ रहा है तो आप हमें बता सकते हैं, आपके लिए वो वीडियो बना दी जाएगी। चौथे की घा की बात करें तो क्वेश्चन में पूछा गया था कि संरचना सूत्र बताइए ग्लूकोज का, और आगे आगे दो तीन रिएक्शन और दे रखी थी कि ग्लूकोऑक्सिक अम्ल आप कैसे प्राप्त करेंगे और ग्लूकोसैक्रिक अम्ल आप कैसे प्राप्त करेंगे ग्लूकोज से। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन में तो संरचना सूत्र यानी कि देखिए ये संरचना बना दी गई है, आप इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं। और फिर उसके बाद देखिए ये ग्लूकोज से ग्लूकोसैक्रिक अम्ल बनाने के लिए रासायनिक समीकरण ये दे दिया गया है, यहाँ पर आपको एक नंबर मिल जाएगा। और फिर उसके बाद ग्लूकोज से ग्लूकोऑक्सिक अम्ल यहाँ पर ये देखिए रासायनिक समीकरण दे दिया गया है, यहाँ पर आपको एक नंबर मिल जाएगा। उसके बाद देखिए पांचवे का का ये आपका न्यूमेरिकल है, यहाँ पर जो जो दिया गया था वो सब नोट कर लिया है। उसके बाद यहाँ पर देखिए ये सब दे रखा था क्वेश्चन पेपर में, आपको देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। जो पूछा गया है एस के हिमांक में कमी, तो देखिए इस तरीके से सॉल्व कर लिया गया है। यहाँ पर ये होता है फॉर्मूला, अगर आप इसको पहले समीकरण से दूसरे समीकरण से भाग देंगे तो आपका यही आ जाएगा। उसके बाद देखिए सेकंड पार्ट है ये इसका, इस सवाल का कई पार्ट है इस सवाल में, आप अगर क्वेश्चन पेपर अगर ध्यान से देखेंगे तब आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आएगा। यहाँ पर देखिए इसका आंसर आ गया point zero zero four A T M. उसके बाद देखिए इसका इसी क्वेश्चन का ये थर्ड पार्ट है, आप ध्यान से देख लीजिए। परासरण दाब यहाँ पर निकाला गया है, इसका आंसर है ten point zero nine A T M. उसके बाद इसी का ये फोर्थ पार्ट भी दे रखा है, आप भी इसको भी आप अच्छे से सॉल्व कर लें। फिर उसके अगर बात करें क्वेश्चन नंबर फाइव के खा की, तो यहाँ पर सबसे पहले वेग स्थिरांक का यहाँ पर केवल फॉर्मूला लिखकर दिखा दिया है, केवल इसमें देखिए लिख दिया है और फिर जो जो है इसमें वो यहाँ पर आप जहाँ कर कर दिखा दे ज़्यादा अच्छा रहेगा। उसके बाद यहाँ पर पूछा गया था कि प्रथम कोटि की अभिक्रिया का अर्धायु काल अभिकारकों के सांद्रण पर निर्भर क्यों नहीं करता, मतलब निर्भर नहीं करता है, ये सिद्ध करना था। तो देखिए सिद्ध कर दिया है।
साथ में ब्लैक लास्ट में हमने ब्लैक पेन से लिखकर दिखा दिया और ये बात सिद्ध कर दी है कि ये जो अर्धायु काल है अभिकारकों का, वो प्रारंभिक सांद्रता पर निर्भर नहीं करता है। उसके बाद देखिए पांचवे का गा संक्रमण तत्व के बारे में पूछा गया है। कुछ हमने यहाँ पर देखिए उदाहरण करके भी दिखा दिया है और इसमें दो पॉइंट थे कि रंगीन आयन क्यों प्रवृत्ति दिखाते हैं और ये संक्रमण तत्व में अंतराकाशी यौगिक होते हैं, ये दो बताने थे कारण सहित, तो यहाँ पर लिख दिया है और उदाहरण भी साथ में लिख दिया है। यहाँ से आपको एग्जामिनर पूरे नंबर देगा अगर आप उदाहरण सहित लिखते हैं। यहाँ पर भी देखिए अंतराकाशी यौगिक बनाने की प्रवृत्ति क्यों होती है, ये भी लिख दिया है। उसके बाद देखिए उसी में हमने उदाहरण तो नहीं लिखा, लेकिन यहाँ पर इस तरीके से चित्र बनाकर दिखा दिया गया है कि ये जो ऑर्बिटल बने हुए ये है संक्रमण तत्व हैं और जो बीच में जो जगह खाली होती है इन्हीं को हम कहते हैं अंतरा, ये जो जगह खाली होती है इनको जगह को बोलते हैं अंतराकाशी स्थान और ये जो बीच में जो इस तरीके से डॉटेड बने हुए हैं इनको बोलते हैं अंतराकाशी यौगिक। उसके बाद पांचवे का घा देखिए लिगैंड लिख दिया गया है। उसके बाद एक क्वेश्चन इसमें आगे और था तो उसका आंसर देखिए ये तरीके लिख दिया है, आप स्क्रीनशॉट लेते जाइए। और फिर उसके बाद छठे का खाका यहाँ पर अथवा यहाँ पर किया गया है, क्योंकि यहाँ पर ऑप्शनल क्वेश्चन होते हैं दीर्घ में, तो इसलिए यहाँ पर देखिए विधि लिख दी है, हैबर विधि, आपको भी ऐसे लिखना है। औद्योगिक विधि लिख दी है, गुण लिख दिए, पूछे गए थे क्वेश्चन पेपर में तो गुण लिख दिए हैं दोनों, उपयोग लिख दिए हैं। और ये देखिए कितना अच्छा सा यहाँ पर डायग्राम भी बना दिया गया है। आप औद्योगिक विधि यानी हैबर विधि जो दे रखी क्वेश्चन में पूछी गई थी। उसके बाद छठे का खाका यहाँ पर भी बच्चे ने अथवा ही किया है। यहाँ पर देखिए पहली रिएक्शन ये देखिए दे रखा है ना कि फिनॉल को जिंक चूर्ण के साथ गर्म किया जाता है, तो आपको इस तरीके से साइड में लिखकर भी डैश कर कर लिखकर भी आपको दिखाना होता है कि ये बन रहा है। इससे आपको फुल मार्क्स मिलेंगे आपके एग्जाम में। ये देखिए सारी रिएक्शन अच्छे से लिख दी हैं। उसके बाद ये देखिए आगे की रिएक्शंस ये हैं। अब बताते हैं लास्ट क्वेश्चन केवल बचा है अथवा में का का यहाँ पर अथवा किया गया है। और यहाँ पर देखिए ये इसमें पहला इस इसमें का के इसमें कई पॉइंट पूछे गए थे, तो पहले पॉइंट का तो ये आंसर है। और फिर उसके बाद ये देखिए सेकंड पॉइंट का ये यहाँ पर आंसर लिख दिया गया है और सातवें का खा उसके बाद किया गया है क्वेश्चन। इसमें विभेद कुछ पूछे गए थे, तो देखिए प्रोपेनल और प्रोपेनोन में विभेद यहाँ पर लिख दिए हैं। और फिर उसके बाद यहाँ पर देखिए ये जो कुछ विभेद थे लास्ट क्वेश्चन में वो यहाँ पर लिख दिए हैं। उम्मीद करते हैं कि पूरा पेपर आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अगर आपको कोई टॉपिक नहीं समझ में आता है तो आप हमसे पूछ सकते हैं। हम आपसे फिर मिलते हैं एक ऐसी क्लास के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।